Bharat और england के बीच चल रही टेस्ट सीरीज के तीसरे मुकाबले से पहले टीम इंडिया के लिए अच्छी खबर आई है। बीसीसीआई के तरफ से बड़ा ऐलान हुआ। दरअसल बीसीसीआई ने अनुभवी तेज गेंदबाज उमेश यादव को आखिरी दो टेस्ट के लिए टीम में शामिल किया है। उमेश यादव टीम में शार्दुल की जगह लेंगे, जिनको विजय हजारे टूर्नामेंट खेलने के लिए रिलीज किया गया था। बीसीसीआई के मुताबिक तेज गेंदबाज उमेश यादव ने मोटेरा के मैदान पर इक्कीस फरवरी को हुए फिटनेस टेस्ट को पास कर लिया। उनके आखिरी दो टेस्ट मैचों के लिए टीम में शामिल किया गया है। उमेश ऑस्ट्रेलिया दौरे पर चोटिल हुए थे, जिसके चलते उन्हें भारत वापस लौटना पड़ा था। अहमदाबाद के मोटेरा में चौबीस फरवरी यानी कल से england के खिलाफ भारतीय टीम को तीसरा टेस्ट मैच खेलना है, जो कि डे-नाइट टेस्ट मैच होगा। पिंक बॉल खेले जाने वाले इस मुकाबले से पहले टीम इंडिया में उमेश यादव की वापसी रात भरी खबर है। चार टेस्ट मैचों की सीरीज में दोनों टीमें एक एक मैच जीतकर बराबरी पर है। हालांकि उमेश यादव को एकदम से शामिल किए जाना, ये बात साफ है कि वो तीसरा टेस्ट मैच में जरूर खेलेंगे। दरअसल पिछले बार जब भारत में pink ball test match हुआ था, उस दौरान उमेश यादव ने दूसरी पारी में पांच विकेट चटकाए थे। ऐसे में भारतीय टीम पूरे तरीके से यहां पर अंग्रेजों को रौंदने के इरादे से उतरेगी। दरअसल आपको बता दें कि एक बात तो तय है कि तीन पेसर दो स्पिनर के अंदाज से भारत उतरेगा। जसप्रीत bumrah इस मैच में वापसी करेंगे, ishant sharma अपना सौवां टेस्ट मैच खेलेंगे और उमेश यादव लगभग लगभग तीसरे पेसर के रूप में टीम में शामिल रहेंगे, क्योंकि उन्हें पिंक बॉल के साथ खेलने का अनुभव है। दरअसल आपको बता दें कि उमेश यादव, bumrah और ईशांत के अलावा अश्विन और अक्षर पटेल टीम का हिस्सा होंगे, जो कि स्पिनिंग डिपार्टमेंट संभालेंगे। बल्लेबाजी की बात की जाए तो रोहित शुभमन ओपन करेंगे, पारी की शुरुआत करेंगे। तीन नंबर पर खेलेंगे पुजारा, चार नंबर पर विराट, पांच नंबर पर ajinkya rahane और छह नंबर पर rishabh pant खेलते हुए नजर आएंगे। यानी कि लगभग लगभग अब भारत की PLAYING eleven की तस्वीर अब साफ होती नजर आ रही है। हालांकि इंग्लिश टीम ने भी फिलहाल PLAYING eleven का ऐलान नहीं किया है, तो अब ये देखना होगा कि यहाँ पर टीम इंडिया किस तरीके से इस मैच को देख रही है। हालांकि virat kohli ने यह साफ कहा है कि भारतीय टीम रिजल्ट के बारे में नहीं सोच रही, वो फिलहाल सिर्फ और सिर्फ इस मैच पर फोकस कर रही है और अंग्रेजों पर दबाव बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। एएनपी न्यूज रूम की रिपोर्ट।